तो कैसे हैं आप लोग क्या आपको भी करनी है चीजे शॉट अरे विजली वाला शॉट नहीं यार एस ओ आर्टी वाला सॉट तो हम सॉट बोले तो किसी भी चीज को एक ओर्डर में अरेंज करते हैं चाहे वो एसेंडिंग हो या डिसेंडिंग हो बड़े से छोटा या छोट से बड़ा जैसे 123 या 321 ये एक ओर्डर में है तो आज हम क्विक सॉट अल्गोरिधम की मदद से देखेंगे प्रैक्टिकली की कैसे हमने सौट इलेक्ट्रानिक रेजिस्टर को कैसे हमने सॉट किया स्वागत है आप सभी का पढ़ेगा इंडिया में पढ़ेगा इंडिया तो दोस्तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास धेर सारे बिखरे हुए रेजिस्टर हैं तो हम इन्हें सॉट करेंगे इनकी वैल्यूज के हिसाब से मैंने यहाँ एक्जामपल में रेजिस्टर लिया है आप कोई भी चीज ले सकते हैं चाहे वो बुक्स हो कपड़े हो कोई डेटा हो या पैसे हो कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला सब कुछ इससे सॉट हो जाएगा तो हमारे पास तीन कैटेगरी में रेजिस्टर हैं एक के वाले एक बिना के वाले और एक एम वाले तो चलिए हम इस भीड में से इनके जुड़वा बच्चों को अलग अलग ग अपना पहला स्टेप अब पूरा कर लिया है अब हम इनके गरूप को सॉट करेंगे अलग अलग करके यह एम वाले गरूप में बस दो ही रेजिस्टर थे इसलिए हमने इसे सॉट करने की कोई जरूरत नहीं तो इसे अलग कर देंगे अब हमारे पास यहां दो ग्रूप बचे हैं एक के वाले और एक बिना के वाले यहां मैं बिना के वाले को पहले सॉट कर रहा हूँ जैसा कि हमने बताया आपको कि हम क्विक सॉट का यूज करेंगे तो सबसे पहले हम एक बीच का कोई साभी वैल्यू ले लेंगे जो आपको सही लगे वो अपने हिसाब से ले लें मैंने यहां पर 470 ओम को लिया है तो हम इससे टॉप पे रखेंगे और हर एक रेजिस्टर को इससे कंपेर करेंगे अगर वो इससे बड़ा हुआ तो हम उसे राइट साइड में डाल देंगे और अगर वो उससे छोटा है तो हम उससे लेफ्ट साइड में डालेंगे जैसे कि यहाँ पर यह 47 ohm है तो यह छोटा है इसलिए यह left में जाएगा और यह जो 680 है वो right में जाएगा क्यूंकि यह 470 से बड़ा है तो चलिए हम अब अपना काम फिर से चालू करते हैं sorting का तो बच्चो हमें sort करने के बाद सिर्फ दो ही register मिले जो इससे बड़े थे इसलिए हम अब इन तीनों को easily sort कर सकते हैं कोई भी तरीके से अब हम इसे अलग-अलग कर लेंगे और अब हमारे पास यह आया left side वाला group तो फिर से हमें वही करना है एक middle value लेनी है और फिर से उसे compare करना है कि वो बड़ा है या छोटा उसी हिसाब से हम उसे right में डालेंगे या left में डालेंगे और और ये process हमें repeat करते रहना है जब टाक हमारा sorting खतम नहीं हो जाता और last की values में सिर्फ एक या दो नहीं बचते जब आपके पास इनके पहाड बन जाए तो आप इन्हें एक के उपर एक के उपर एक डाल सकते हैं मैं यहाँ आपको दिखा देता हूँ कि एक के उपर एक रखने के बाद हमारी सारी values order में हो गई है मेरे पास काफी register हैं तो मुझे दो तीन घंटे लग गया इन सब को sort करने में जी हाँ दो तीन घंटे आपने सही सुना और यह सबसे fast bullet train वाला तरीका था इस से कम टाइम में कुछ नहीं होने वाला मुना सो गाइस सारे group बनाने और stack करने के बाद यह कुछ इस तरह हो गए तो मैं एक custom box भी बनाया था इनके लिए तो मैं इसमें वैसे ही छोटे छोटे बड़े बड़े values को इनके order में डाल देता हूँ इन छोटे छोटे boxes में अब मैं असानी से कोई भी रेजिस्टर की value को खुद सकता हूँ और उठा ले जा सकता हूँ तो I hope आपको समझ आया होगा की quick shot क्या होता है और यह कितना quick है तो अब क्या कहना है आप लोग समझदार है ही like comment कर नहीं दिये होंगे good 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 और हाँ अपने हर contact को यह वाला वीडियो जरूर सेयर करना चाचा चाची दादा दादी काका का की मामी मामा सहाथ ससूर भाई या भावजी ठीक है ओए subscribe करना मत बूलना ठीक है ना